नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? simplification चैप्टर से हम एक नया कंसेप्ट समझेंगे। काफ़ी वीडियो डाल दिए मैंने, क्वेश्चन प्रैक्टिस भी किया नए नए कंसेप्ट के ऊपर। तो आज हम इस वीडियो में पढ़ेंगे BODMAS. ये वैसे स्कूल का टॉपिक है, पढ़ना याद नहीं रहता यार हम लोगों को, क्या करें, पढ़ाई स्कूल में थोड़ी सी अच्छे से की नहीं, अभी स्ट्रगल कर रहे हैं जॉब लेने में, बट कोई बात नहीं, जैसा ऊपर वाले ने डिसाइड किया उसके हिसाब से चलते हैं। BODMAS क्या होता है? ये BODMAS कुछ नहीं होता। B for bracket, O for of, D for divisor, M for multiplication, A for addition, S for subtract, बस यही होता है। इसमें क्या होता है, इस तरह के जब क्वेश्चन आते हैं तो हमें पहले किस चीज़ को सोल्व करना होता है, गुणा भाग ऑफ ब्रैकेट में है, किस चीज़ को पहले सोल्व करना होता है। तो सबसे पहले भैया ब्रैकेट में भी तीन तरह के ब्रैकेट हैं, एक ये वाला, एक ये वाला, एक ये वाला। सबसे पहले हम सोल्व करेंगे इस वाले ब्रैकेट को, अगर हमें इक्वेशन में क्वेश्चन में इस तरह से गिवन है तो। उसके बाद फिर इस ब्रैकेट के अंदर जो संख्याएं होंगी उनको सोल्व करेंगे, और उसके बाद इस ब्रैकेट के अंदर जो संख्याएं होंगी उनको सोल्व करेंगे। ऑफ का मतलब भी मल्टीप्लाई ही होता है। अगर ये ऐसे लिख दे कि नाइन्टी नाइन ऑफ एट, इसका मतलब होता है नाइन गुना में एट, ठीक है। और उसके बाद हम करेंगे भैया डिवीजर, डिवाइड करेंगे, फिर मल्टीप्लिकेशन करेंगे, फिर एडिशन करेंगे मतलब ऐड करेंगे, फिर माइनस करेंगे। ये स्टेप वाइज है। BODMAS लिख रखा है, मतलब हमें जो क्वेश्चन में संख्या गिवन होगी ना उसमें हमें पहले कौन कौन से स्टेप करने हैं, तो इसके हिसाब से पहले ब्रैकेट वाली चीज़ों को सोल्व करेंगे, फिर जो ऑफ होगा उसमें मल्टीप्लाई करके उसको सोल्व करेंगे, फिर उस संख्या में जो भी भाग दिया होगा जिसको उसको भाग दे के सोल्व करेंगे, फिर मल्टीप्लाई करेंगे, फिर जोड़ेंगे, फिर घटाएंगे, बस यही है और कुछ नहीं है इसमें। अब क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं, फिर आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। देखो भाई, एक ये क्वेश्चन है, इसको आप थोड़ा सा ध्यान दो कैसे सोल्व करना है। ये संख्या है, ठीक है, ये अलग अलग, और ये ये संख्या इसके इक्वल में है, प्लस में ए है, ए की वैल्यू निकालनी है। इस 1.25 की इसमें मल्टीप्लाई करेंगे 1.25 आएगा, इसमें मल्टीप्लाई करोगे 125 की 25 को आप चौंसठ से मल्टीप्लाई करोगे ना तो आपका रिजल्ट क्या आएगा भैया, यहाँ पे आ जाएगा फिर आठ पॉइंट आठ आएगा, point eight point zero something आएगा, ठीक है। तो भाई यहाँ पे और साथ में ये टेन इंटू टेन की पावर माइनस फाइव है, ये हम साथ लिख देंगे एट इंटू में टेन की पावर माइनस एट इंटू में टेन की पावर माइनस फाइव, ये is equal के उस साइड में है, ये इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, ये ए इधर ही रह जाएगा। अब आप लोगों ने इसको सोल्व करना है, तो 125 में से देखो इसकी आपने इसमें गुणा करो ना तो ऐसे कर लेना। 125 क्या होता है, 125 होता है भाई पाँच बटे चार है ना, और चौंसठ क्या होता है पाँच बटे चार। एक सौ पच्चीस क्या होता है भाई, ये 1.25 है, इसके दो जीरो यहाँ पे हटाओ, पच्चीस पाँच है एक सौ पच्चीस और पच्चीस चौका सौ, पाँच बटे चार आ गया। अब इस पाँच बटे चार की चौंसठ में मल्टीप्लाई कर दो जो पॉइंट सिक्स है, गुना में ये चार से कट जाएगा, चार सोलह चौके चौंसठ सोलह और इसकी सोलह सोलह पाँच अस्सी पॉइंट एट आ जाएगा, ठीक है। ऐसे सोल्व करना है। अच्छा अब इसको सोल्व करना तो कैसे करें, डिंग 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 डिंग, ये वन पॉइंट टू फाइव है गुना में। ये क्या है, ये एक्चुअली ऐसे है ना, ये ऊपर है तो इसको नीचे करेंगे तो ये ऐसे हो जाएगा, पाँच जीरो आएंगी, पाँच जीरो आएंगी तो ये वैल्यू क्या बनेगी, वैल्यू बनेगी point zero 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 eight बनेगी। इसकी मल्टीप्लाई इसमें करनी है, एक सौ पच्चीस में आठ की मल्टीप्लाई करेंगे तो जो संख्या आएगी उसमें से फिर हमें ये घटाना है। तो आप भाई करके देख लो, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। वैसे अगर हम इसकी मल्टीप्लाई करेंगे आठ की तो आठ आठ पाँच चालीस, चालीस, अच्छा उसके बाद आठ दूनी सोलह और भैया फिर एक, मतलब जो भी संख्या आएगी यहाँ पे पॉइंट आएगा, यहाँ पे जो भी संख्या आएगी उसमें से हमने माइनस करना है one point two five four nine six है ना, ये माइनस करना है। तो दस में से क्या जाएगा, दस में से भैया चार जाएगा, इसको सोल्व ही करना पड़ेगा, सोल्व कर लेना यार इसको आराम से। इसकी मल्टीप्लाई आप वन पॉइंट टू फाइव की मल्टीप्लाई करोगे इससे तो जो संख्या आएगी वो उसमें से फिर माइनस कर देना, ये संख्या ए की वैल्यू आ जाएगी, ए की वैल्यू पूछी है। वैसे ए की वैल्यू यहाँ पे आएगी भाई कितनी आएगी, zero point zero zero triple zero three two, ये इसका आंसर बनेगा। अगर आप लोगों ने ना हो, अगर आप लोगों से ना हो तो फिर कमेंट कर देना कहीं ना कहीं, मैं दोबारा से ऐसे क्वेश्चन फिर ले आऊँगा, ठीक है। ये थोड़ा लेंथी है कैलकुलेशन, वैसे आराम से हो जाएगी, आप देख लो इसको थोड़ा सा ध्यान से। हमने अभी पढ़ा BODMAS, ठीक है, BODMAS के हिसाब से हमने चीज़ें सीख ली। फिर एक एग्जांपल लेते हैं तो इसी वन फिफ्टी फिफ्टीन ऑफ ऑफ है ये, फिफ्टीन ऑफ फोर भाग में तीन गुणा में सात, इसको सोल्व करना है। तो इसको कैसे सोल्व करेंगे, पहले मैंने आपको बताया था किसको सोल्व करना है, इन तीनों सबसे पहले ब्रैकेट में सोल्व करते हैं, ब्रैकेट तो है नहीं, फिर उसके बाद ऑफ, ऑफ को सोल्व करते हैं, पंद्रह गुणा में चार, पंद्रह गुणा में चार कितना हो जाएगा, पंद्रह चौके साठ। फिर हम भाग को सोल्व करते हैं, भाग में जो संख्याएं हैं सत, इसको भाग करेंगे तो तीन दूनी छः, बीस आ जाएगा। फिर हम गुणा, फिर प्लस और फिर माइनस, फिर गुणा कर दो भाई, सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। इस तरह से आपने BODMAS लगाना है। उसके बाद है ये question, find the value of, इसकी वैल्यू निकालनी है सोल्व करके, क्या निकलेगी देखो, ये संख्या है ऊपर और यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः है, यहाँ पे तीन चार पाँच छः सात ऐसे। अगर मैं यहाँ पे इस संख्या में लिख देता हूँ नाइन थ्री प्लस में नाइन की पावर फोर प्लस में नाइन की पावर फाइव प्लस में नाइन की पावर सिक्स प्लस में नाइन की पावर सेवन अपॉन में है वन नाइन की पावर वन प्लस में नाइन की पावर टू प्लस में नाइन की पावर थ्री प्लस में नाइन की पावर फोर प्लस में नाइन की पावर फाइव, इसकी है फिर whole power one by two. अगर मैं ऊपर वाली में से नौ की पावर दो कॉमन ले लूँ तो क्या निकलेगा भाई, तो यहाँ से निकल जाएगा नाइन की पावर एक, दो, नाइन की पावर तीन में से नाइन की पावर दो जाएंगे तो एक बचेगा, प्लस में नाइन की पावर यहाँ पे दो बचेगा, फिर, फिर नाइन की पावर यहाँ पे तीन बचेगा, नाइन की पावर चार बचेगा, नाइन की पावर पाँच बचेगा, नाइन की पावर छः बचेगा, नाइन की पावर सात बचेगा। इसके अपॉन में कर दो, नौ की पावर एक प्लस में नौ की पावर, नीचे जो सेम संख्या है वही आ गई ना, नीचे जो सेम संख्या है उसको लिख दो भाई, ठीक है, ये संख्या है। अब इसमें आप देखो भैया, देखो मैंने यहाँ पे गड़बड़ कर दी, यहाँ पे आएगा भाई दो, फिर तीन, फिर चार और भैया फिर पाँच, ठीक है, बस यहाँ तक आएगा, ये ज़्यादा लिख दी थी। इसकी पावर भाई फिर कितनी बनेगी, इसकी पावर बन जाएगी वन बाई टू ऊपर जो हमें गिवन है। अब इससे तो ये कट जाएगा, कट जाएगा तो बचेगा क्या, नौ की पावर दो की पावर वन बाई दो। अब मैंने आपको बताया ए की पावर एन की एम और की पावर एन हो तो बेस सेम है तो पावर क्या है मल्टी, तो ये ए की पावर एम की पावर एन है तो क्या है ये ऐसे है एम गुना में एन मल्टीप्लाई हो जाती है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा नाइन की पावर टू गुना में एक बटे दो, दो से दो कट जाएगा, नौ इस क्वेश्चन का आंसर आएगा, ए ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। उसके बाद है ये क्वेश्चन फाइंड द वैल्यू. अब ये BODMAS वाला है, मैंने आपको क्या बताया, पहले ब्रैकेट वाला ही चीज़ सोल्व करो, किस तरह का ब्रैकेट है, तीन तरह के बताए थे, ये वो जिस तरह का उसके हिसाब से इसको सोल्व करो, फिर उसके बाद अगर दूसरा ब्रैकेट होता तो फिर उसको करते, फिर तीसरा होता तो उसको पहले करते, उसके बाद फिर ऑफ को सोल्व करना है, फिर ऑफ को सोल्व करने के बाद फिर अगर भाग में है संख्या, भाग का साइन है तो भाग का करना, फिर प्लस का तो प्लस, फिर माइनस, ऐसे करना है। तो सबसे पहले इसको सोल्व करेंगे, ये चौंतीस में से छः जाएंगे, कितना बचेगा भाई, तो यहाँ पे बच जाएगा अट्ठाईस, ठीक है। अब हम ऑफ को सोल्व करेंगे तो ये फोर्टी माइनस में थ्री बाई फोर ऑफ हो जाएगा बत्तीस, और ये सैंतीस माइनस में तीन बटे चार गुणा में अट्ठाईस, ये कट जाएगा, चार सात अट्ठाईस, सात चौक अट्ठाईस, तो भैया यहाँ पे सात आ जाएगा, ये कट जाएगा, आठ चौक बत्तीस, आठ पे। अब इनकी मल्टीप्लाई कर दो भाई, फोर्टी माइनस में आठ तीय चौबीस अपॉन में सैंतीस माइनस में सात तीय इक्कीस, सोल्व कर दो, चौ इसमें से कितना छः, और भाई तीन में से दो जाएगा एक, अपॉन में यहाँ पे छः और तीन में से दो जाएगा एक, सोलह सोलह कट जाएगा, एक इस क्वेश्चन का आंसर बनेगा, सी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। उसके बाद है ये question, find the value of following expression. मैंने आपको यहाँ पे BODMAS लगा दो यार, BODMAS ब्रैकेट ऑफ मतलब multiply, D for division divide करना, M for multiplication, A for addition, S for घटाना सब्ट्रैक्ट करना। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या है, भाग का ही गिवन और तो कुछ गिवन नहीं, तो सबसे पहले हम भैया डिवाइड करेंगे, क्योंकि ना तो ऑफ लिखा है ना कहीं ब्रैकेट है, तो इसको भाग करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, नाइन एटी भाग जाएगा तो कितने पे जाएगा ये, आप काट लो यार इसको, नाइन एटी गुणा में एक बटे पैंतीस, पाँच किससे कटेगा ये, पाँच सात पैंतीस, पाँच से ही काट लेते हैं ना, है ना, और पाँच एकम पाँच, फिर भाई चार बचेगा, पाँच निम पैंतालीस, है ना, तीन बचेगा पाँच छः तीस। अब इसको सात से काटो भाई, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात सात दूनी चौदह, सत्तो आठू छप्पन, अट्ठाईस आ जाएगा। अट्ठाईस गुणा में सोलह है, प्लस में चार, माइनस में दो, गुणा में दो, ठीक है। अब पहले फिर उसके बाद गुणा की चीज़ों को सोल्व कर लो, आ, ये इसकी गुणा करेंगे तो चार आ जाएगा, चार प्लस में सोलह की और अट्ठाईस की मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा भाई, ये आ जाएगा चार सौ अड़तालीस। अब हमें इसको सोल्व करना है, ये कट जाएगा, आंसर क्या आएगा चार सौ अड़तालीस, इस क्वेश्चन का आंसर आएगा। बी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। उसके बाद है ये question, what is the value of, ये संख्या है, इसको सोल्व करना है, BODMAS लगाना है। अब यहाँ पे ब्रैकेट गिवन है, मैंने आपको बताया था ब्रैकेट गिवन हो, पहले ये ब्रैकेट सोल्व होता है, फिर ये वाला सोल्व होता है, ठीक है, और फिर ये वाला सोल्व होता है। तो ये तो गिवन है नहीं, ये गिवन है भाई ये रहा, ठीक है। उसके बाद हमारा ये सोल्व होगा, फिर ये सोल्व होगा, फिर उसके बाद हम इन पे भाग वाली चीज़ों पे आएंगे। तो पहले अंदर वाला सोल्व कर लो, एक बटे चार मतलब ये गुना में है, ऑफ का मतलब गुना में, तो इसको आप काटोगे तो क्या आएगा भाई, काट लो इसका फोर्थ पार्ट क्या हो जाएगा, हम्म, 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 चार से काटेंगे तो एक्चुअली ना इसको ऐसे मत काटा करो, ये सेवन नाइन ट्वेंटी है ना, तो एक मान मान लो ये आठ हज़ार, आठ हज़ार को चार से काटोगे तो क्या आएगा भाई, सीधी सी बात है दो हज़ार आएगा, दो हज़ार आएगा ना, हाँ जी आ गया। अब अब उसमें से हमने यहाँ पे ये कितना कम है, आठ हज़ार से अस्सी कम है, अस्सी को हम फिर चार से काटेंगे, अस्सी को चार से काट के माइनस कर दो, चार दूनी आठ, बीस, बीस माइनस कर दो, दो हज़ार में से बीस माइनस करेंगे तो कितना आएगा भाई, तो दो हज़ार में से बीस माइनस करेंगे तो उन्नीस सौ अस्सी, ये इसको काटोगे तो यही आएगा आंसर, ठीक है। ये नियर अबाउट है ना आठ हज़ार के, इसलिए हमने इस तरह से सोल्व कर लिया। तो ये आ गया भाई उन्नीस सौ अस्सी। उसके बाद है ये ब्रैकेट सोल्व हो गया, उसके बाद है दूसरा ब्रैकेट, दूसरे ब्रैकेट में हमें उन्नीस सौ अस्सी ये माइनस का ये प्लस का कट जाएगा, ठीक है, समझ रहे हो, ऐसे लिखा है उन्नीस सौ अस्सी, फिर वो जो हमने सोल्व किया ये आया उन्नीस सौ अस्सी, ये तो कट जाएगा। फिर भैया इस ब्रैकेट पे आ जाओ, इस ब्रैकेट पे आएंगे तो ये माइनस तिहत्तर है, यहाँ पे माइनस का साइन है, कभी आप कहो कि भाई माइनस का नहीं है, माइनस का साइन है, माइनस तिहत्तर है ना, और ये भाग में है, तो पहले माइनस पहले से पहले भाग सोल्व होगी। उन्नीस सौ अस्सी को आप नौ से भाग करोगे तो क्या आएगा, नौ दूनी अठारह, एक बचेगा नौ दूनी अठारह, नौ दूनी अठारह, मतलब दो सौ बीस आएगा। दो सौ बीस में से सत्तर जाएँगे, क्या बचेगा? 143 इस क्वेश्चन का आंसर होगा। ये तो मैंने मिक्स कर दिया, लेकिन आपको स्टेप टू स्टेप करना है, जो चीज़ पहले होनी है BODMAS में लिखी है उसके हिसाब से। आंसर है 143, डी ऑप्शन हमारा यहाँ पे ठीक हो जाएगा। आज हम इस वीडियो में गाइस इतने ही क्वेश्चन करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में और क्वेश्चन करेंगे। Thank you so much. Video आपको ठीक लगी तो लाइक करना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब करना।